Xiaomi ने हाली की दुनों में launch किया था अपना phone Redmi Note 8 Pro ये company का पहला phone है जो आता है 64MP camera के साथ लेकिन इस segment में ये पहला phone नहीं है क्योंकि Realme नहीं पहले ही launch कर चुके है Realme XT दोनों ही phones में आपको caught camera setup मिलता है और दोनों ही phones में आपको 64MP camera मिलता है लेकिन किस phone का camera ज्यादा अच्छा है देखते हैं इस video में आप देख रहे हैं तो मोबाइल इंडियर और मैहूर रोहन वीडियो शुड़ो करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्राइजिक के बारे में अगर रेड्मी नोटेक प्रो के बात करें तो यह तीन में अविलिबल है जो इसका बेस वेरिंट है 64GB इंटर्ण स्टोरिज वो आपको मिलेगा 14,999 रुपे 6GB RAM 103GB वेरिंट जो आपको मिलेगा 15,999 रुपे अगर रेल में एक्षटे के बात करें तो यहां का जो बेस वेरिंट है वो आपको मिलता है 15,999 रुपे 6GB RAM और 64GB इंटर्ण स्टोरिज आपको मिलता है 16,999 रुपे और 8GB RAM और 18GB इंटर्ण स्टोरिज आपको मिलता है 18,999 रुपे तो यह तो 30's की pricing और आप बात करते हैं दोनों की camera specifications की तो Redmi Note 8 Pro में आपको मिलता है quad camera setup जो आता है 64 megapixel primary lens के साथ साथ आपको मिलता है एक 8 megapixel का wide angle lens, एक 2 megapixel का dip sensor और एक 2 megapixel का macro lens अगर हम friend की बात करें तो Redmi Note 8 Pro में आपको मिलता है 20 megapixel का selfie shooter अगर रेल भी XG की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है 64 megapixel का primary lens, एक 8 megapixel का wide angle lens, एक 2 megapixel का macro lens और एक 2 megapixel का depth sensor अगर इसकी front की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है 16 megapixel का selfie shooter तो यह तो इसकी camera specification और आप बात कर लेते हैं इसके camera results की और सबसे पहले हम बात करेंगे daylight की तो daylight की तो देख रहे हैं यह हमने एक fountain का लिया है और जो पहले image है यह हमने लिए है wide angle पर अगर हम दोनों इसकी बात करें यहाँ तो दोनों को यह result का इफरेंट है यहाँ पर ता पौधोर की बात करें तो वहाँ पर थो आसा जो रियल में है वो oversaturate करता है colors लेकिन जो Xiaomi के photo आई है वो एक दम जादा natural looking है और दोनों ही photos में काफी अच्छा details आपको देखने को बिलेगी कहीं जगा आपको यह नहीं लगे है कि जो detailing है वहाँ पर कमी है लेकिन हा रियल में जो स्काय है वो फिर आपको थोड़ा सा नजर आता है जो ब्लो स्टोन है बैक्रांड लेकिन रेड में अड़ेट प्रूव में वो चीज आपको नजर नहीं आती है तो इसके दूसरे मोट है वो हमें उसके नर्मल मोट परी थी यहां पर भी आप जैसे आप देख रहे हैं क वो भी आपको एक्दम क्लेरी नजर आते हैं अगर आप उसको जूम करके रेखें तो लेकिन वही सेम पर्बम में रेल में पर गरेंगे जो ग्रीन है वो उसको सबसाओ ओवर साच्राट कर रहा है लेकिन जो रेड मी नोट प्रो है वो उसको डीसेंट रखता है तो आप दे जादा अच्छी देखने को मिलेगी तो दूसरा शॉट देख लेते जो में इंडो कंडिशन में लिया था और यह दोनों ही शॉट्स हमने 64 मेगा पिक्सल आउन करके लिया है जैसे कि आप देखरें काफी डिफरेंस आपको नजर आएगा यहां पे जो शौमी कलर से हैं वो जाएगा बात्यूं की जाएगा काफी अच्छे आठाबर के आएगा है काफी कंत्रास्ट कफी अच्छाल लग रहा है में लेकि वही जो Have a new RadiosoMan वह तो तोन डाउन लगेंगे नाचुरल है लेकिन इतना जाद अच्छ उपर के नहीं आ रहा है वह चीज अगर हम दोनों की डीटेलिंग काफी अच्छी है यहां पे हमने जो नारियो को अगर आप जो जूम करके देखेंगे तो दो में जो डिटेल्स लेवल्स है वह ऑर मस आपको डिफरेंस नहीं है अगर आप उनमर जो पॉपी कलर्स चाहिए जो अच्छा कालाजम को चाहिए जाद अच्छा कांटास चाहिए तो डिटेल्मी का देख सकते हैं वन्ना रेवी नोटेग प्रो भी आपको डिसेंट फोटो दीता है तो एक और फोटो देखेंगे त अगें यहां पर दूनों ने काफी अच्छा काम किया है यहां पर जो डिटेलिंग से वो भी काफी अच्छी नोनों में नजर आएगी अगर आप जूम करके देखेंगे जो बोट टाइप डिजाइन दे रिखा हुआ है वो उसपर जो डिटेल्स है जो चोटे-चोटे जो अगर आप जो जो जादा बहतर आपको डिटेलिंग वो इस पर जादा अच्छी जो बरके आरही है अगर आप फ्रेट फोर रांग को जो अगर आप जो रूट है अगर उसको देखोगे तो यहां पर नोटेट पर आपको ज्यादा अच्छा डिटेलिंग नजर आती है ऐस कंपे टू रियल्मी एकस्टी तो इसकी फ्रेंट कैमरा की जो फ्रेंट कैमरा की डिलेट परफॉर्मस कैसी है जैसी कि आभी इमेज देख रहे हैं अ काफी अच्छा से मैरेज कर रहे है वो उसको ओर एकस्पोज नहीं कर रहे है और इवन जो स्कुर्ट कर रहे है वो रियल्मी में ज्यादा नैच्रल ला रहा है इस कंपे टू शौमी की जो में दिककतारी आप देखेंगे जो बैग्रांट है और यह जो जिट्रिंग एपको पर देखने को बिलता है वो सेम चीज़ आपको रियल्मी के फोन में नहीं देखने को बिल रहे है तो अब बात करने चाहिए इसकी लो लाइट परफॉर्मस की जो सबसे पर शौट है वह हम यहां पर देखते है हमें यह जो फूट यह आमने बिल्डिंग का शौट है यह ज जादा अच्य से हाइलाइट काप्चर कर रहा है तो अगर आप बिल्डिंग देखे हैं इवन ट्रीज देखे तो नोटेट प्रो में आपको थोड़ से ज्यादा बहतर नजर आती है तो यह जो इसको जो रिजल्ट है वह आपको आमोस वैसे ही देखता है क्योंकि दोनों ही आपको जो टेक्स्ट है जो बोड लगा हूँ आप एजली रीड कर सकते हैं लेकिन जब हम नाइट मोट स्विच करते हैं तो चीज काफी बदल जाती है जहां नाइट पर हमने नोटेट प्रो में यूज किया तो वहां पे इतने अच्छे से डीटेलिंग कैप्शल और नही वह डल आ रहा है नोटेट प्रो में लेकि रेल में एक्स्टी में वह चीज हाइलाइट हो रही है तो उसका जो नाइट पोर्ट है वो अपरिटिवली बेटर है नोटेट प्रो से तो आब बात कर लेते हैं दूसरा शॉट जो हमें एक क्लोजब टाइप शॉट लिया है और लेकिन इसके लावा जो डिप्थ धुरों कपच्य करी है वो काफी अच्छे से काफी अच्छे कारी है और ऑर गाउसरा नोटेट प्रो है उसकी जो में यहाला। जो स्लाइटली बेटर लगा है तो इस सरी शाट के बात कर लगाता है हमने लिए था यूजिं वाइड अंगल लेंज और जैसे कि आप दोने फोटो में देख रहे हैं जो नोटेट प्रो है वह थोगा से ज्यादा बहतर परफॉर्म करता है कि जो बिल्डिंग है वह जादा अचे अच्छे कैप्चर होते हैं एस कंपेर टू रेल्मी एक्सटी तो जो इसका वाइड अंगल है लो लाइट में वह आपको नोटेट प्रो का थार सा बहतर लगेगा एस कंपेर टू रेल्मी और जो सेकंड शॉटर्स आमने टूर्स मोड यूस करते हैं और जैसे कि आप देख इस कंपेर टो रेल्मी एक्स कप देखुआ है इस की वीडियो कप्रिलिटि यह पर आपको तो डिटेलिंग्स है वो तोड़ा सा डामोडोल हो है लेकिन रियल्मी ने आप्ली एक फोकुस किया है तो अब देखे ते ही जो हमने वीडियो गुनाई है इसका फ्रेंट कैमरा यूज करते हुए तो इस तम जो आप वीडियो देख रहे हैं यह हमने इसके प् आपको बह्तर लग रहा है तो अब जाते है इस वीडियो के एंड में कौनसे फून का कैमरा ज्याद अच्छा है जोते हमें आपने फोडोस देखिये हैं और जितने पिपने रिजर्स देखिये हैं जो रियल्मी है वह भी अच्छी फोडो खीच रहे हैं लेकिन कहेंगे जिएगए वह यह कलर सबसे ओर साथ कर देता है तो आपको यह वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट सेक्शन में जुरू बताइएगा वीडियो को लाइक कीजिए हमाया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहे हैं दो मोबाल इंडियन